कि आ इस आउड आउड आउव बिल्लाई में शाहित्वान इर्वाजीम बिसमिल्लाई रौपान इरहीम असलाम लेकुम दोफ्तों मैं हूँ मुफिन दवाइब और आप लोग देख रहे हैं 24R7 टीचर्ज ऑन-लाइन दोफ्तों हमारे डेटा कम्यूनिकेशन की कलाफ चल रही है और आज उस सीरीज का हमारा पांचवां लेक्चर है तो हम लोग कंप्यूटर नेटवर्क्स की बात करते चले आ रहे हैं पिछली एक दो क्लाफिस से और आज भी हम अपने जो डिस्केशन है वो कंप्यूटर नेटवर्क्स के उपर जारी रखेंगे और आज क्लाफ में हम देखेंगे के प्रोटोकोल्स क्या होते हैं तो चलिए आज की क्लाफ शुरू करते हैं आज की क्लाफ शुरू करने से पहले दोफ्तो हम यह देख लेते हैं कि हमने अपनी पिछली क्लाफ के अंदर क्या पढ़ा था दोफ्तो हम लोगों ने पिछली क्लाफ के अं के हवाले से ownership के हवाले से इन networks को within detail समझाया था इसके बाद दोस्तों हम लोगों ने बात की थी switching की और इसमें मैंने आप लोगों को दो switching की जो अक्साम है circuit switch network और packet switch network इस हवाले से बताया था तो यहां तक तो थी हमारी पिछली class दोस्तों आज की class में जैसे मैंने आपको पहले भी बताया के हम लोग अपनी discussion जो है वो networks के उपर जारी रखेंगे और आज की class में हम लोग देखेंगे के internet जो है वो क्या है और इ क्या है और जो capital AI के साथ आपका internet होता है उससे क्या मुराद है इसके साथ ही हम लोग बात करेंगे history of internet की और उसके बाद हम network से related एक topic है protocols उसके बारे में पढ़ेंगे उसके साथ ही हम protocol layers की बात करेंगे कि protocol layers क्या होती हैं और इसकी कितनी अक्साम हैं उसके बाद हम लोग इस आखित में हम लोग यह भी देखेंगे कि principle of layering से क्या मुराद है तो चलिए हम आज की अपनी class शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि internet क्या है और इससे क्या मुराद है दोस्तों हमारे पास internet जब भी हम लिखते हैं तो इसमें हम एक internet जो है वो small i के साथ लिखते हैं और एक हम capital i के साथ लिखते हैं the internet with the small i जो आप internet लिखते हैं with the small i is a combination of two or more computer networks तो यह आपका दो या दो से जाइद computers का जो network होता है उसको हम small i के साथ internet लिखते हैं लेकिन हम जो internet use करते हैं it is basically written in the with capital i तो जब हम the word internet with the capital i is a combination of thousands of computers that are connected with each other कि जब आपके पाफ बहुत सारे thousands of computers जो है वो आप असमें connected होंगे to share the information to exchange the information या communication के लिए तो उसको हम internet कहते हैं दोस्तों इसके बाद हमारे पाफ कुछ चीज़ें होती है with these things we can access the internet हम जो है internet को access करते हैं इसमें हमारे पास dial-up mode है कि आप ने शुरू में देखा होगा कि जब internet आया था तो वसकत हम लोग जो है dial-up mode use किया करते थे कि एक connect के button पे हम click कर दे थे तो हमारा जो है वो PTCL line के थूरू dial-up के थूरू एक बीप की शकल आएती थी टूंट और टूंग की शकल में जो है वो connect हो जाता था तो वो हमारा dial-up mode था आज कल जो है है recently हम लोग different mode use कर रहे हैं तो एक्सेस दा internet इसमें हमारे पाफ टी एसल मौड है इसमें हमारे पाफ के बल एक्सेस है कि हम के थूरू जो है इंटरनेट को एक्सेस कह सकें और दूसरा हमारे पाफ डारेक्ट एक्सेस भी है जो मुख्लिस organization के अंदर हम लोग यूज करते हैं इसके बाद दोस्तों बात साती है जी हमारे पास history of internet की के internet की जो इप्तदा है वो कब से और कहां से हुई और कौन सी ऐसी स्टेजिस से internet जो हुआ यह तकरीबन बात है 1950 की उफ़कत आपका telegraph का system शुरू हुआ है और विद दी start of the telegraph system तो यह आपकी internet की जो है first stage थी इसके बाद उनी फ़ ताफट के अंदर ARPANET आ गया ARPANET जो है बिसिकली यह defense के अंदर यूज किया गया और इसमें packet switching के आपर काम किया गया we have already discussed about the packet switching in our previous lecture इसके बाद 1983 के अंदर birth of internet internet की इप्तदा हुई और उसके साथ ही TCP IP दो प्रोटोकोल आपके पास आगए transmission control protocol और internet प्रोटोकोल इसके बाद आपके पास जो है 1983 के अंदर ही एक mil net का concept आगया इसके बाद आपके पास 1984 के अंदर CS net यानि computer science networks आ गए ओपर वाला जो है आपका military network है वो भी 1983 के अंदर हुआ उसके बाद 1984 के अंदर जहाए वो CS network आ गया यानि computer science network इसके बाद 1985 के अंदर nff network आ गई इसके बाद आपके पास उनिफर नवे के अंदर www यानि world wide web यह उनिफर 99 के अंदर तो इसकी तदा हुई थी लेकिन public के लिए जो है वो उनिफर 91 के अंदर इसको शुरू किया गया तो यहां पे इसलिए मैंने उनिफर नवे जो है वो पॉइंट लेकर लिख दिया है तो इसको शुरू किया गया वह उनिफर 99 लेकिन public के लिए वेलेबल लेटी जो है वो उनिफर 91 के अंदर इसके बाद इंटरनेट के अंदर और और भी काफी फारी जिदद्स आईं आपके पाफ जो है वह फेस्बुक आ गई आपके पाफ ट किलास में हम लोग बात करेंगे प्रोटोकोल्स के उपर और प्रोटोकोल्स लेयर के उपर अब सबसे पहले हम लोग यह देख लेते हैं कि प्रोटोकोल्स बिसीकली होते क्या हैं प्रोटोकोल्स आर सेट अफ रूल्स टु गवर्न दी कम्मिनिकेशन ओवर नेटवर्क कि य यह आपका जो internet है इसके ऊपर जो है जो communication हो रही होती है उसको govern करते हैं और इसमें हम कह सकते हैं कि अगर दो लोग बात कर रहे हैं they are communicating with each other तो first of all they have to define the set of rules जिनको वो follow करके बात करेंगे first of all they have to define the meeting time वो meeting time define कर लेते हैं कि both parties will come at 12 o'clock वो 12 o'clock आ जाती हैं and then they have to define to speak in English के everybody can speak in English हर बंदा जो है वो English के अंदर बात करेगा nobody can speak in Urdu कोई भी बंदा जो है वो उर्दू के अंदर बात नहीं करेगा तो these are set of rules for communicating of two parties दो पार्टियों के दर्मियान communications के ये rules हैं तो इनको हम protocols कहते हैं जो हम computer networks के अंदर use करते हैं इसके बाद दोस्तों बात आती है protocol layers की इसमें हमारे पास दो किसम की layers हैं एक हमारे पास simple communication के लिए जिसे हम single layer कहते हैं और दूसरी हमारे पास complex communication के लिए इसको हम बारी बारी देख लेते हैं बलके with the help of some images I will show you how these layer works के ये कैसे जो है दो layers काम करती हैं इसमें हमारे पास first layer है simple communication के लिए single layer है इसको हम single layer इसलिए कहते हैं कि यहां पर देखें आपके पास एक दू तफ्वीरें आपको नवेर आ रही हैं इसमें एक मॉफिन है और दूसरी तफ्वीर जो है और सुन भी सकता है तो यह हमारी बिल्कुल एक first layer है जिसके उपर यह सारी काम हो रहा है और यह बिल्कुल आपकी एक simple communication है इसके बाद हम बात करते हैं हमारी multi-layer communication की या complex communication की अब इसके अंदर देखें आपको तीन जो है वो layers दिखाई गई अब यहां पर देखें हमने जो है मौफिन एक और फिटी से बिलॉंग करता है और अहमद जो है वो किसी और फिटी से बिलॉंग करता है वो एक दूफरे के साथ कमिनिकेट करना चाहते हैं तो उनके पाफ different options available है आपको layer 1 के उपर नवर आ रहा होगा पोस्ट अब post क्या है कि वो कोई एक चिटी लिखके जो है वो एहमत को भेज सकता है यहांपर जो है वो fend b भी कर सकता है पोस्ट को और receive भी कर सकता है और इसी तरह जो दूसरी drug i find वहां पर भी वही है कि आपका जो है वो letter को receive भी कर सकता हैर letter को दोपर सकता है दिस process is working on the first layer that is known as the layer one if you are seeing the layer number two, अगर हम layer number two को देखते हैं तो यहां पे देखें कि वो एक email कर सकता है email के अंदर क्या होता है अब वो जो हमने post पड़ा है उसके अंदर हमारी कोई data security नहीं है रास्ते में कोई letter को खोल के भी दे सकता है तो फार that purpose अगर हम security को enhance करना चाते हैं तो we will write an email to Mr. Ahmed हम Mr. Ahmed को एक email कर सकते हैं इसमें भी हमारे पाफ जो है sending भी होती है और receiving भी होती है अब यह जो working है हमारी यह हमारी layer two के उपर हो रही है इसी तरह आपकी जो टीसरी layer है इसके उपर क्या है आपने email तो फेंड कर दी है but they will not transfer in the shape of text वो text की shape नहीं जाएगी बलके सबसे पहले उसकी encryption होगी और उसके बाद फिर उसकी decryption होगी जब वो एहमत को receive होगी लेकिन यहां पर encryption और जो आपकी decryption है वो fame दोनों fight पर equally होगी क्योंकि जो है यहां पर अगर morphine encryption कर रहा है तो यह जरूरी नहीं है कि वो decryption नहीं कर सकता बलके अहमत की तरह से जो message आएगा वो उसको decrypt करेगा और उसको देखेगा कि originally क्या message है और यह जो है यह आपकी तीसरी लेयर है तो इस तरीके से आपके different जो complex communications होती है वो आपकी multi layers के अंदर होती है यहां पर मैंने आपको दो layers के बारे में बताया एक single layer और एक multi layer हम use करते हैं simple communication के लिए और जो आपकी multi layer है वो हम use करते हैं complex communication के लिए दोस्तो हमने layering के उपर बात कर ली अब हम इसके कुछ pros and cons देख लेते हैं layering के हवाले से कि इसके फवाइद क्या है जब हम multiple layers use करते हैं या single layer use करते हैं तो दोस्तों जब हम multiple layers करते ही होते हैं तो उसके different advantages है उसमें सबसे पहला है modularity each task perform layer is fail correct the layer अब देखें हमने अपनी example के अंदर देखा कि first layer के उपर जो है वो posting हो रही है एक letter भीज़ा जा रहा है दो फ्री के उपर email भीज़ी जा रही है ती फ्री के उपर encryption या decryption हो रही है तो यहां पर देखें अगर आपकी कोई एक layer काम करना छोड़ जाती है तो हम क्या करेंगे हम फिरफ उसी को identify करेंगे उस layer को which is not perform their function efficiently तो हम उसको correct कर लेंगे अब इसका जो effect है हमारे बाकी के system पर नहीं पड़ेगा on the other hand if we are talking about a single layer अगर हम a single layer की बात करते हैं तो वहां पर अगर बो layer काम करना चोड़ जाती है तो our whole system is damage हमारा पूरे का पूरा system जो है वो damage हो जाएगा तो इसमें यह पहली एक होबी है modularity की के हर जो different task है वो different layer के उपर जो है वो perform किया जाता है इसके बाद second चीज़ है separate of service from implementation के आपका जो service है उसको अलग रखा गया है और उसकी जो implementation है उसको अलग रखा गया है that is the second advantages of layering इसके बाद तीसरा है a reduced complexity के आपकी जो complexity है communication की वो भी कम हो जाती है इसके बाद है reduced cost of capital के आपकी जो cost communication की या capital की वो भी कम होती है इसके बाद है जी fault identification is very easy के आपकी जो fault की identification है वो असानी के साथ आप कर सकते हैं when we are using the multiple layer for the communication purpose जब हम communication purpose के लिए multi-layer का यूज कर रही हैं तो identification किसी भी fault की वो बिल्कुल असानी के साथ है और उसको फिर हम ठीक करके अपने system को बेतर कर सकते हैं जहां पर दोस्तों इसके advantages है यूज करने के multiple layering के वहां पर इसके कुछ disadvantages भी हैं तो यहां पर जो पहला disadvantages है वो लिखा हुआ non-really के यह non-really होती है तो दोस्तों यह हैं हमारे कुछ advantages and disadvantages of use of multi layering दोस्तों इसके बाद बात अपती है resources waste यहां पर लिखा हुआ यह जलती से आ गया तो दोस्तों इसके बाद अगली screen के उपर आपको नवर आ रहे हैं कुछ principle of layering कि जब आप multiple layering के उपर काम कर रहे होते हैं या use कर रहे होते हैं फक्त दियर communication तो उसके दो principle है पहला principle है bi-directional कि आपकी जो communication है on different layer वो bi-directional होगी bi-directional का मतलब यह है कि एक तरफ से चीज आ रही है तो दूसरी तरफ से जा रही है तो यहां पर देखें अगर हम listen कर रहे हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि हम सुन नहीं सकते तो इसका मतलब यह हुआ bi-directional का कि आप at the same time जो है आप दोनों काम जो है वो कर सकते हैं आपकी जो layer है उसके ओपर वो listening भी आप कर सकते हैं और talking भी कर सकते हैं तो इसका यह मतलब है bi-directional का इसके बाद आपकी जो second principle है that is known as the generated object are the same अब आपका हर जो layer ह उससे जो आपकी output आएगी वो भी same आनी चाहिए यह नहीं है कि हमने जो है इदर से email transfer की वो हमने उस message को जो है वो encrypt किया अब दूसरी site पर जब एहमद के पास वो message पहुंचा तो वो भी इसकी encryption कर दे no बलके वो उसकी description करेगा अब जब एहमद कोई message इदर transfer करेगा तो वो उसकी सबसे पहले encryption करेगा और जब motion के पास वो message पहुंचेगा तो वो फिर उसकी description करेगा इसका मतलब यह है कि आपकी जो object generate हो रहे हैं वो same है कि वो side पर भी encryption हो रही है दूसरी side पर भी encryption हो रही है अब दूसरी side पर आपकी description हो रही है तो first side पर भी आपकी description हो रही है तो तो यह थे हमारे वो दो principle of layering के when we are working on the multiple layers जब हम multiple layers के पर काम कर रहे होते हैं तो दोस्तो यह थी हमारी आज की class हम quickly जो है summarize कर लेते हैं कि आज की class के अंदर हम लोगों ने क्या पढ़ा है आज की class की अपतदा हम लोगों ने internet से की हम लोगों ने कुछ history देखी internet के हवाले से फिर हमने देखा के कुछ set of rules हैं that are called protocols हमने protocol layers की बात की और उसमें हमने दो अकसाम देखी एक single layer और एक multi layer की उसके बाद हम लें multi layer के कुछ pros and cons देखे और आखिर में हमने principle देखे layering के तो दो दोस्तों ये थी हमारी आज की class आज की class हम यहीं पर खत्म करेंगे मुझे उमीद है कि आपको इस CS601 data communication की series से फाइदा हो रहा होगा आप यकिनन इससे कुछ न कुछ सीख रही होंगे दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं तो आपने like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और comment की फूरत में अपना feedback दीजिए ताकि मैं और अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए इसी तरह ब वेरी मच्छ दोस्तों अलाह हाफिव